नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आरोमल में से झोल हम कैसे हटाएं। तो देखिए यहाँ पे जो आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि आगे की साइड हमारे झोल आती है आरोमल में और पीछे की साइड भी आती है। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, जब हमारे आरोमल में झोल आ रही है यहाँ पे, तो हमें क्या करना है कि झोल ना आए। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी, यहाँ पे जब हम शोल्डर को ज्यादा चौड़ाई में रखते हैं तो झोल आती है। अगर आप यहाँ पे ढाई इंच का शोल्डर लेंगे, ये जो पट्टी है इसको यहाँ पे छोड़ के अंदर की साइड दबा देंगे हम ये पट्टी को, फिर यहाँ से नापेंगे तो यहाँ पे हमारा शोल्डर ढाई इंच का होना चाहिए इस तरीके से। तो ढाई इंच का हमने निशान लगा लिया। अब इसके बाद देखिए यहाँ से आती है झोल, तो आपको इस तरीके से कटिंग करना है। और जो हमारा दूसरा वाला पल्लर है उसके ऊपर हम इसको रख लेंगे, दोनों बराबर कटने चाहिए। और किस तरीके से हम बाजू को जोड़ें कि हमारे आरोमल में झोल ना आए, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि आप आरोमल को छोटा बड़ा काटते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे मैं आपको कटिंग में बताती हूँ, आधा इंच आपको आरोमल यहाँ पे काटना है तो वो झोल ना आए इसलिए हम लोग यहाँ पे आधा इंच काटते हैं। लेकिन कुछ लोगों का मैंने देखा है कि जो कमेंट आ रही है कि आगे के आरोमल में झोल आ रही है, पीछे के आरोमल में झोल आ रही है। तो देखिए ये सब हर ब्लाउज में नहीं होता है। जैसे किसी का शरीर होता है जो ऊपर की साइड थोड़ा कम होता है और सीना भारी होता है, उसमें ये झोल आती है। जैसे देखा होगा कि किसी किसी ब्लाउज में झोल आती है, तो उसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ध्यान से ढाई इंच का रखना है शोल्डर। जैसे आपने किसी का ब्लाउज बनाया और आपने देखा यहाँ पर झोल है तो बाजू को निकालें। बाजू को निकालने के बाद आपको यहाँ पे कटिंग करना है, ढाई इंच का यहाँ पे आपको शोल्डर रखना है। गले की चौड़ाई तो मैंने आपको हमेशा बताई है, दो इंच की चौड़ाई लेनी है, फिर भी झोल आ रही है यहाँ पे तो आपको ढाई इंच का ही रखना है। और बाकी जो कपड़ा है वो आप काट लें, नीचे तलक ना काटें, यहीं तलक काटें। अब देखिए पीछे का पल्लर है, पीछे का भी हम ढाई इंच का ही रखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ही हमारा ज्यादा है तो इसको भी काट लेंगे। तो यहाँ पे हमने शोल्डर को काट लिया। अब इसके बाद बाजू को भी काटना है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो जोड़ने का जो सही तरीका है शोल्डर को वो देखें। तो यहाँ पे देखिए मैंने पीछे का पल्लर तैयार कर लिया, आगे का पल्लर मैंने अभी तैयार नहीं किया है, क्योंकि कुछ लोगों के जो कंधे गिरते हैं ना तो वो एक साथ पट्टी लगाने से भी गिरते हैं। और अगर आप देखें कि किसी का ब्लाउज ज़्यादा ही गिर रहा है तो आप उसको अलग-अलग पट्टी लगाएं। इससे क्या है कि आपको लगेगा कि कंधा गिर रहा है तो आप यहाँ पे पट्टी को खोल के आधा इंच कपड़े को इस तरीके से दबा दें, देखिए इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, जो पट्टी है वो बाहर की साइड रखा और यहाँ पे हम अपना पीछे का पल्लर रखेंगे।
अब इसी तरीके से हमें अपना दूसरा शोल्डर जोड़ना है, पट्टी को बाहर रखना है और दोनों साइड हमें बराबर ही सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने शोल्डर को जोड़ लिया है। अब देखिए जो झोल जाल की समस्या है उसको आप इस तरीके से नापें। देखिए यहाँ पे हमारे आरोमल दोनों बराबर होने चाहिए और अगर आपको थोड़ा छोटा बड़ा लग रहा है तो उसको आप इस तरीके से काटें। आरोमल हमारे दोनों बराबर होने चाहिए। देखिए इस तरीके से बराबर आए। अब देखिए यहाँ पे ज़्यादा लग रहा है ना, उसको काट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारे आरोमल दोनों बराबर हैं। इस तरीके से आप देखें, जब भी झोल आए तो आपको इसी तरीके से देखना है। अब देखिए इसका एक कारण और है, अगर आप बाजू की कटिंग कर रहे हैं तो आपने यहाँ पे तीन इंच लिया है, जब कटिंग करते हैं तो तीन इंच लिया है, तो आपको लग रहा है कि इस तरीके से हम बाजू की कटिंग करते हैं तीन इंच तो झोल आती है हमारी बाजू में, तो आप वहाँ पे साढ़े तीन इंच लें। कटिंग करने से पहले आपको यही देखना है कि अगर हमारी बाजू में झोल आ रही है तो देखिए कुछ लोग तो इस तरीके से कटिंग करते हैं कि झोल ना आए, इस तरीके से झोल ना आए इसलिए। तो देखिए यहाँ पे हम आगे की साइड बाजू की कटिंग करेंगे क्योंकि झोल आ रही है। तो पहले तो हमें इस पे ऐसे बीच में निशान लगाना है। बीच में निशान लगाने के बाद अब हमें यहाँ पे आधा इंच कटिंग करना है कि हमारे झोल ना आए बाजू में, यहीं तलक करना है। अब इसके बाद देखिए हमें दोनों साइड निशान लगाने के इसको हमें आगे की साइड जोड़ना है। अब देखिए हम यहाँ पे एक तरफ का आरोमल लेंगे और आगे का पल्लर हमें आगे की साइड जोड़ना है। जो बाजू का पल्लर है ना वो हमारा निशान है। ये देखिए हमारा जो निशान है वो हमें आगे की साइड आरोमल में जोड़ना है। अब सबसे पहले हम आरोमल के ऊपर इस तरीके से रख के नापना है, इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हमारे बाजू की चौड़ाई ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, आधा इंच ज़्यादा है तो इस तरीके से काट लेंगे। काटने के बाद अब हम इसको जोड़ेंगे। ध्यान रहे हमें जो निशान लगा हुआ है वो आगे के आरोमल में जोड़ना है, तो इस तरीके से हमें रखना है। तो यहाँ पे हम आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। इसमें हमें कम ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाना है, आधा आधा इंच का कपड़ा दबाना है। बाजू को खींचेंगे नहीं हम, बस आरोमल के ऊपर रखना है हमें और सिलाई लगानी है।
अब देखिए बाजू को हमने लगा लिया, अब हमें इसमें फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो देखिए आरोमल हमारे दोनों यहाँ पे इस तरीके से मिलने चाहिए। अगर हमें थोड़ा सा लग रहा है छोटा बड़ा बाजू का कपड़ा तो बराबर करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक सिंपल सी सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हमारे आरोमल मिलने चाहिए, तो यहाँ पे हम एक सिंपल सी सिलाई लगाएंगे पहले। अब देखिए आरोमल का जो कपड़ा है वो हमारा ऊपर की साइड होना चाहिए और जो नीचे का कपड़ा वो भी ऊपर की साइड होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो भी कपड़ा ज्यादा है, आगे का पल्लर है, तो उसको हम अंदर की साइड दबा देंगे। इसको हमें ऐसे करके अंदर की साइड दबाना है, देखिए इस तरीके से। अब देखिए हमें दूसरी सिलाई लगानी है, तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए आरूमल का जो हमारा कपड़ा है वो ऊपर की साइड है, यहाँ पे भी ऊपर की साइड है। अब यहाँ पे देखिए हमें मोरी का जो फिटिंग का निशान है वो लगाना है। तो जैसे हमारी मोरी है यहाँ पे चौदह इंच, तो सात इंच पे हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और जो हमने सिलाई के लिए कपड़ा लिया है एक इंच यहाँ पे, तो देखिए इसको हमें ऐसे करके जोड़ना है। इसी तरीके से हम नीचे की साइड ये सिलाई को लेते हुए जाएंगे, इतना एक एक इंच का कपड़ा दबाते हुए। तो देखिए हमने यहाँ पे कपड़े को इस तरीके से दबाया है, जो पट्टी है वो अंदर की साइड हमें दबानी है। अब यहाँ पे देखिए कि जो हमने बाजू लगाई है वो कितनी आसानी से लग गई है और ये मैं आपको गारंटी से बता रही हूँ, इस तरीके से अगर आप बाजू को लगाएंगे तो जो भी झोल की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। और मैंने देखा है हर ब्लाउज में झोल नहीं आती है, किसी का शरीर ही ऐसा होता है जो यहाँ पे कम होता है, उन्हीं ब्लाउज में झोल आती है। वैसे तो मैं आपको हमेशा आधा इंच का आरूमल आगे वाला जो कटिंग करके मैं आपको बताती हूँ वो इसलिए ही बताती हूँ कि आप यहाँ पे आधा इंच का आरोमल कटिंग करेंगे झोल नहीं आएगी। और फिर भी अगर झोल आती है तो जो मैंने अभी आपको ये तरीका बताया है इसी तरीके से बाजू को लगाइए, इतनी अच्छी फिटिंग आती है, कितना भी शरीर मोटा हो उसमें आप ये तरीका यूज करेंगे ब्लाउज एकदम बराबर आएगा। तो इसी तरीके से हम दूसरे ब्लाउज में बाजू लगाएंगे।
अब देखिए यहाँ पे हम इसको सिलाई भी लगा सकते हैं, तुरपाई भी कर सकते हैं। पट्टी को दोनों को हमें बराबर नापना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने नीचे की साइड भी सिलाई लगा ली है इस तरीके से। इसी तरीके से आपको लगाना है, पहले पीछे की साइड सिलाई लगा लें, फिर आगे का जो पल्लर बड़ा हो रहा है उसको फिर आप सिलाई लगा लें। यहाँ पे अगर आप चाहें तो तुरपाई भी कर सकते हैं, सिलाई भी लगा सकते हैं। अब देखिए गला मैंने पीछे का तैयार कर लिया है और आगे का है जो अंदर कपड़ा है उसको काटेंगे। इस कपड़े को हमें ज्यादा नहीं रखना है, अगर हम ये कपड़े को रखेंगे तो झोल आएगी। तो यहाँ पे हम गले को अंदर के साथ दबा के तुरपाई कर लेंगे अच्छे से। पूरा ब्लाउज हमारा तैयार है और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उसी तरीके से आप बाजू को लगाएं तो आपका ब्लाउज एकदम बराबर आएगा। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ पूछना है, सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।